नहीं हुआ है Isha का Accident और Isha मिलेगी अपने पुराने घर में, जहां ईशान का बचपन बीता था।
सब्सक्राइब करें India Forums Hindi को और घंटी के निशान को दबाएं ताज़ा खबरों के लिए।
सीरियल Ghum Hai Kisikey Pyaar के सीरियल Ghum Hai Kisikey Pyaar Meiin के आने वाले एपिसोड में आप देखेंगे, आपको दिखाया जा रहा है कि Isha का Accident हो गया है और आज इंस्पेक्टर बताते हैं कि एक लाश मिली है, ईशान और सभी को उसकी शिनाख्त के लिए आना है। लेकिन हम आपको बता दें, ये जो डेड बॉडी मिली है ये Isha की नहीं है और Isha का नहीं हुआ है Accident. दरअसल ईशान और ईश दरअसल ईशान और सभी जब यहाँ पर हॉस्पिटल में इस डेड बॉडी को देखेंगे, उन्हें कंफर्म हो जाएगा कि ये उनकी Isha मैम नहीं है और ऐसे में दोनों निकल पड़ेंगे Isha को ढूंढने। और उधर शांतनु आज अपने पूरे परिवार से लड़कर Isha को ढूंढने निकल चुके हैं रामटेक, क्योंकि उन्हें लगता है अगर Isha यहाँ नहीं है तो वो ज़रूर वापस अपने रामटेक लौट गई होंगी। सब जगह ढूंढने के बाद ईशान और सभी को Isha कहीं नहीं मिलती। ऐसे में सभी ईशान से पूछती है कि आप बता सकते हैं वो वो कहाँ गई होंगी, उनके पहले की कुछ यादों के बारे में पूछती है। ऐसे में ईशान उस घर के बारे में बताता है जहां वो अपनी मां Isha के साथ रहा था, जहां एक पल भी वो उनका आंचल नहीं छोड़ता था। वो सारी यादें बताता है। ऐसे में सभी को क्लिक होता है और वो ईशान से कहती है हमें उस पुराने घर में जाके देखना चाहिए। ईशान और सभी पहुंचते हैं इस पुराने घर में और रास्ते से ही शांतनु को भी कॉल कर देते हैं। शांतनु भी रामटेक से वापस लौट रहे हैं, उन्हें रामटेक में Isha नहीं मिली है। ये तीनों यहाँ जब पहुंचेंगे इस पुराने घर में तो यहाँ मिलेगी इन्हें Isha, अपने ईशान के बचपन को याद करते हुए।